एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं पीएसएल 2023 के तीसवें मैच के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है शाम को सात बजकर तीस मिनट पर लाहौर कालंदर्स और कराची किंग के बीच में गद्दाफी स्टेडियम में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको आपके ड्रीम इलेवन की टीम बनाना बहुत ही ज़्यादा हेल्प होने वाला है। तो मेक श्योर कि वीडियो को आप लोग अंत तक देखें, लास्ट में आपको डेमो टीम भी मिलने वाली है। अगर मैच की बात की है तो गद्दाफी स्टेडियम का पिच अच्छा बैटिंग पिच होने वाला है, जहाँ पर फास्ट बॉल्स के लिए गुड अमाउंट ऑफ बॉल्स होने वाला है और फास्ट बॉल्स यहाँ पर जनरली ज़्यादा विकेट पाने वाले हैं फर्स्ट इनिंग में और स्पिनर्स यहाँ पर थोड़ा बहुत हेल्प पाने वाले हैं सेकंड इनिंग में। और सेशन स्कोर की बात की है तो 150 से 170 बन सकता है, मतलब बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच होने वाला नहीं है। ध्यान रखना ये पिच रावलपिंडी वाले पिच से डिफरेंट रहने वाला है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात की है तो टोटल इस ग्राउंड पर बाईस टी ट्वेंटी के मैच खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को तेरह, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को नौ मैच में जीत दर्ज हुई है। बैटिंग सेकंड करना यहाँ पर थोड़ा बहुत डिफिकल्ट रहने वाला है। अब हम लोग बात करेंगे लाह की। लाहौर की बात की जाए, इनकी बात की है लास्ट के पांच मैचों में से तीन में जीत दर्ज करके आ रहे हैं, दो में हार मिली है। यहाँ से ओपन करने वाले हैं अब्दुल्ला शफीक, उनके साथ ओपन करने वाले हैं फखर जमान। अब्दुल्ला शफीक की बात की है टी ट्वेंटी में क्रम तिरालीस मैच में ग्यारह सौ तेरह रन उनतीस करोड़ से, पीएसएल में सोलह मैच खेले हैं, तीन सौ सड़सठ रन स्कोर किया तेईस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो लास्ट के दो मैच को छोड़ दिया जाए तो तीन मैच में अच्छा बल्लेबाजी किया इसने, तो मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। इस मैच में भी खासकर अगर लाह की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो फखर जमान आएंगे उनके साथ। टी ट्वेंटी में क्रम एक सौ बयालीस मैच में तैंतीस सौ तिरसठ रन है बाईस करोड़ से, पीएसएल में चौसठ मैच खेले हैं, दो हज़ार अड़तालीस रन स्कोर किया बत्तीस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो छत्तीस चार जीरो ग्यारह एक सौ पंद्रह, ये भी अच्छे फॉर्म में चल रहा है। ध्यान रखना रिस्की पिक होने वाला मेरे हिसाब से। कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं खेलना है, टीम में रखकर चलना है। कामरान गुलाम आएंगे टी ट्वेंटी में क्रम अट्ठावन मैच में एक हज़ार तैंतीस रन है, चौबीस करोड़ से सत्ताईस रन निकाले हैं। स्लो लेफ्ट आर्म तो गेंदबाजी कर सकता है, लेकिन इसके गेंदबाजी करने चांसेस बहुत ही कम रहने वाले हैं। पीएसएल में बीस मैच खेले हैं, तीन सौ नवासी रन स्कोर किया, बाईस करोड़ से एक रन निकाले हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो did not bat तीन तेईस इक्कीस इकतालीस, ये थोड़ा बहुत नीचे हुए बल्लेबाजी कर सकता है, तो मेरे हिसाब से कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। सैम बिलिंग्स आएंगे टी ट्वेंटी में क्रम दो सौ तिरालीस मैच में अट्ठाईस सौ बीस रन है, चौबीस करोड़ से। पीएसएल में पंद्रह मैच खेले हैं, दो सौ अट्ठासी रन स्कोर किया तेईस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो तैंतीस दो चौवन जीरो और बत्तीस, ये भी थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है, लेकिन कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं मेरे हिसाब से इस मैच में। हुसैन तलत आएंगे टी ट्वेंटी में क्रम एक सौ चौवन मैच में उनतीस सौ उनचास रन है, उनतीस करोड़ से बावन रन निकाले हैं। पीएसएल में इक्यावन मैच खेले हैं, आठ सौ इक्यावन रन स्कोर किया, बारह रन निकाले हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो छः छः नौ रन एक विकेट एक ओवर डालकर तिरसठ run did not bat neither ball. ध्यान रखना अगर ये गेंदबाजी कराते भी हैं तो सिर्फ एक या दो ओवर, इससे ज़्यादा नहीं। और आपको बैटिंग से अगर एक मैच को छोड़ दिया जाए तो पॉइंट नहीं दे रहे हैं, आप देख सकते हैं, तो मेरे हिसाब से कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। सिकंदर रजा आएंगे टी ट्वेंटी में क्रम एक सौ सड़सठ मैच में उन्नीस सौ पच्चीस रन, एक सौ तीन विकेट निकाले हैं। राइट आर्म ओवर बॉलिंग करता है। पीएसएल में ग्यारह मैच खेले हैं, आठ विकेट निकाल पाए हैं, दो सौ चौंतीस रन स्कोर किया है। ध्यान रखना पिछले वाले मैच में सिकंदर रजा थोड़ा बहुत ऊपर बल्लेबाजी किया था, लेकिन उससे पिछले वाले इस मैच में इसने नंबर आठ पर बल्लेबाजी किया है, तो थोड़ा बहुत ही नीचे भी बल्लेबाजी कर सकता है, इस बात का ध्यान रखना है।
और ये सिर्फ एक एक ओवर कराया है तो कम इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको लगता है कि आपको बैटिंग से पॉइंट देने वाले हैं तभी इनको पिक करना है। शाहीन अफरीदी आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम एक सौ तैंतीस मैच में एक सौ छत्तीस विकेट है, पीएसएल में चौवन मैच में तिहत्तर विकेट है। और रिसेंट फाइव की बात की है सोलह रन जीरो विकेट, नौ रन जीरो विकेट, बावन रन चार विकेट और जीरो विकेट। ध्यान रखना शाहीन अफरीदी का पिछले वाले मैच में सिर्फ दो ओवर कराया था, ये थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेता है लेकिन फिर भी ये रिस्की पिक होने वाला है मेरे हिसाब से। अगर पिछले मैच और उससे पिछले वाले मैच को देखा जाए तो पिछले मैच में इसने नंबर पाँच पर बल्लेबाजी किया था, इससे पिछले वाले मैच में जिसमें बावन का स्कोर किया था उसमें नंबर पाँच पर बल्लेबाजी किया था और पिछले वाले मैच में नंबर सात पर और आठ पर बल्लेबाजी किया था। तो हो सकता है ये थोड़ा बहुत नीचे बल्लेबाजी करे इस मैच में और पिछले वाले मैच की तरह हो सकता है इस मैच में भी तीन या चार ओवर कर सकता है, इस बात का ध्यान रखना। तो थोड़ा बहुत रिस्की पिक होने वाला है जैसे कि मैंने पहले भी बताया। डेविड भी जाएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम तीन सौ उन्नीस मैच में छत्तीस सौ बयासी रन है, तेईस करोड़ से दो तिरपन रन निकाले हैं। पीएसएल में तिरालीस मैच खेले हैं, पाँच सौ अट्ठाईस रन स्कोर किया, पैंतीस रन निकाले हैं। इनका भी गेंदबाजी से प्रदर्शन इस पीएसएल में इतना अच्छा नहीं रहा है। और रिसेंट फाइव की बात किया एक विकेट पंद्रह आउट जीरो विकेट जीरो run zero wicket छह रन एक विकेट। राशिद खान आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम सत्तासी मैच में चार सौ अड़तीस रन है, एक सौ चौवालीस रन निकाले हैं। पीएसएल में तेईस मैच खेले हैं, अड़तीस विकेट ले चुका है, एक सौ सत्तानवे रन भी स्कोर किया है। और रिसेंट फाइव की बात की है इक्कीस रन दो विकेट जीरो रन तीन विकेट दो रन दो विकेट पंद्रह रन चार विकेट। मेरे हिसाब से कैप्टन वाइस कैप्टन का एक प्रबल दावेदार रहने वाला है राशिद खान इस मैच में, क्योंकि इसको विकेट मिल रहे हैं, साथ में आपको थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी कर कर दे रहा है। पिछले वाले मैच में इसने नंबर छह पर बल्लेबाजी किया था तो इस बात का ध्यान रखना, पंद्रह not out का स्कोर भी किया था। हैरिस रऊफ आएंगे टी ट्वेंटी में नाम एक सौ छप्पन मैच में दो सौ सात विकेट है, पीएसएल में अड़तालीस मैच में सत्तावन विकेट है। और रिसेंट फाइव की बात की है तो इसको भी विकेट मिल रहे हैं, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। जमान खान आएंगे टी ट्वेंटी में नाम सैंतीस में छियालीस विकेट है, पीएसएल में बीस मैच में छब्बीस विकेट है। और रिसेंट फाइव की बात की है तो दो विकेट एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट और दो विकेट। स्टार्टिंग को ओवर डालने वाले हैं यस अफरीदी, जमान खान, यस रऊफ। डेथ ओवर डालेंगे D B Zaman Khan, yes Rauf, yes Afridi. Bench में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है तो उनके स्टेट्स आपको लास्ट में अपडेट में टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन सब मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं अब्दुल्ला शफीक, उसके साथ साथ फखर जमान और उसके साथ साथ बात की इधर से आप सैम बिलिंग्स को भी ट्राई कर सकते हैं। इधर से मैं पिक करने वाला हूँ शाहीन अफरीदी को, उसके साथ साथ बात की इधर से मैं डेविड बीज को भी पिक करने वाला हूँ क्योंकि आपको तीन से चार ओवर करके भी दे सकता है। उसके साथ साथ बात की इधर से राशिद खान, अजय सोब बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। तो, तो बात हो गई लाहौर कलंदर्स की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी कि कराची किंग की। इनकी बात किया लास्ट के पांच मैचों में से सिर्फ एक में जीत दर्ज हुई और लास्ट के चार मैच में हार मिली है। यहाँ से ओपन करने वाले मोस्ट प्रॉब्ली मैथ्यू वेड, उनके साथ ओपन करने वाले हैं एडम रोसिंगटन। मैथ्यू वेड की बात की है तो टी ट्वेंटी में इनका नाम दो सौ बाईस मैच में तिरालीस छाछठ रन सत्ताईस स्कोर से, पीएसएल में नौ मैच खेले हैं, दो सौ चौबीस रन स्कोर किया उनतीस स्कोर से। और रिसेंट फाइव की बात की है तो बीस छियालीस तिरपन तेरह not out और जीरो। ध्यान रखना पिछले वाले मैच में इसने ओपनिंग किया था तो जीरो पर आउट हो गया था, लेकिन उससे पिछले वाले मैच में इसने नंबर आठ पर बल्लेबाजी किया था, इस बात का ध्यान रखना है। तो इनका बैटिंग आर्डर कंफर्म नहीं है मेरे हिसाब से, कई सारे मैचों में मिडिल आर्डर में बल्लेबाजी किए हैं, तो ये बहुत रिस्की पिक होने वाले हैं इस मैच में मैथ्यू वेड, तो इस बात का ध्यान रखना है।
एडम रोसिंगटन आएंगे टी ट्वेंटी में नाम एक सौ सत्रह मैच में तेईस सौ बत्तीस रन है चौबीस करोड़ से। पीएसएल में तीन मैच खेले एक सौ बयालीस रन स्कोर किया सैंतीस करोड़ से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो छः सत्तावन तिरपन बीस और उनहत्तर ये अच्छे फॉर्म में बल्लेबाजी कर रहा है, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। तैयब ताहिर आएंगे टी ट्वेंटी में नाम इक्कीस मैच में सात सौ चौवालीस रन है उनतालीस करोड़ से। और पीएसएल में चार मैच खेला सत्तानवे रन स्कोर किया चौबीस करोड़ से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो शुरुआत के दो मैच में अच्छे बल्लेबाजी किया पाँच मैचों में से और, और लास्ट के तीन मैच में इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया, तो मेरे हिसाब से ये भी थोड़ा बहुत रिस्की पिक होने वाला है। शोएब मलिक आएंगे टी ट्वेंटी में नाम एक सौ तैंतीस मैच में छब्बीस सौ पैंतीस रन इकतीस करोड़ से बत्तीस रन निकाले हैं। पीएसएल में पचहत्तर मैच खेले हैं, ग्यारह विकेट निकाले हैं, अठारह छियासी रन स्कोर किया है। ध्यान रखना मेरे हिसाब से आपको मेनली बैटिंग से पॉइंट देने वाले हैं, जो कि मुझे नहीं लग रहा है क्योंकि आपको बैटिंग से पॉइंट नहीं दे रहे हैं, आप देख सकते हैं। हालांकि आपको एक मैच में विकेट निकाल कर दिया है, तो मेरे हिसाब से ये भी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। इमाद वसीम आएंगे टी ट्वेंटी में नाम दो सौ तिरासी मैच में अट्ठाईस सौ निन्यानवे रन दो सौ छियालीस रन निकाले हैं। पीएसएल के इस सीजन में बहुत ही शानदार बल्लेबाजी कर रहा है। पीएसएल में तिहत्तर मैच खेले हैं, नौ सौ पचहत्तर रन स्कोर के अड़तालीस रन निकाले हैं। हालांकि इनको विकेट नहीं मिल रहा है और पिछले मैच में सिर्फ एक ओवर कराया था, उससे पिछले वाले मैच में दो ओवर कराया था, उससे पिछले वाले मैच में भी विकेट नहीं मिला है। तो इस बात का ध्यान रखना है, मेरे हिसाब से आपको बॉलिंग से पॉइंट देने वाले नहीं है, तो मेरे हिसाब से थोड़े बहुत कम इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। आप इनको वाइस कैप्टन खेल सकते हो। हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में मेरे मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत रिस्की पिक रहने वाले हैं। एज ए कैप्टन कासिम अकरम आएंगे टी ट्वेंटी में नाम उनतालीस मैच में चार सौ छप्पन रन है, सत्रह रन निकाले हैं। पीएसएल में छह मैच खेले हैं, एक विकेट निकाले हैं, एक सौ सत्रह रन स्कोर किया है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है बत्तीस रन एक विकेट, नौ run zero wicket, zero run wicket, सात रन और आठ रन। पिछले दो मैच में बॉलिंग नहीं कराया, तो मेरे हिसाब से ये भी इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे। और अगर ये बॉलिंग कराते भी हैं तो सिर्फ एक या दो ओवर, उससे ज़्यादा नहीं। जेम्स फुलर आएंगे टी ट्वेंटी में नाम एक सौ बयालीस मैच में चौदह सौ पैंतीस रन है, बाईस करोड़ से एक सौ इकतीस रन निकाले हैं। पीएसएल में दो मैच में एक विकेट निकाले हैं, सत्रह रन भी स्कोर किया है। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो एक रन दो रन जीरो विकेट, बारह रन जीरो विकेट, पाँच रन एक विकेट। ध्यान रखना पिछले मैच में जेम्स फुलर ने एक ओवर डेथ में कराया था। आमिर अमीन आएंगे टी ट्वेंटी में नाम एक सौ अट्ठारह मैच में ग्यारह सौ रन है, छियालीस विकेट निकाले हैं। पीएसएल में सत्ताईस मैच में उन्नीस विकेट है, एक सौ छब्बीस रन भी स्कोर किया है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है जीरो विकेट जीरो विकेट आठ रन जीरो विकेट एक विकेट तेईस not out एक विकेट। मोहम्मद आमिर आएंगे टी ट्वेंटी में नाम दो सौ तैंतीस मैच में दो सौ अस्सी विकेट है। पीएसएल में तिरसठ मैच में छप्पन विकेट है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक विकेट एक विकेट चार विकेट एक विकेट और एक विकेट, इसको भी विकेट मिल रहा है, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला है। तबरेज शम्सी आएंगे टी ट्वेंटी में नाम दो सौ पाँच मैच में दो सौ चालीस विकेट है। पीएसएल में चार मैच में सात विकेट है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो इसको भी विकेट मिल रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना अगर कराची किंग टीम पहले गेंदबाजी करती है तो ये इतना इंपॉर्टेंट पिक रहने वाला नहीं है, क्योंकि मेरे हिसाब से इस मैच में फास्ट बॉल को फर्स्ट इनिंग में थोड़ा बहुत हेल्प मिलने वाला है। जैसा कि मैंने Pitch Report में बताया। मूसा खान आएंगे टी ट्वेंटी में नाम बयालीस मैच में एक सौ अठारह रन साठ विकेट निकाले हैं। पीएसएल में इक्कीस मैच खेले उनसठ रन स्कोर किया बाईस विकेट निकाले हैं। और रिसेंट फॉर्म की बात की है ग्यारह रन जीरो विकेट दो विकेट डेढ़ not ball और एक विकेट। ध्यान रखना इसने एक मैच में बॉलिंग नहीं कराया था, तो इसके बॉलिंग का चांसेस कम रहने वाले हैं। अगर कराता भी है तो सिर्फ दो या तीन ओवर, इससे ज़्यादा नहीं, तो इसको भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो।
स्टार्टिंग को साथ डालने वाले हैं यम आमिर, ए आमीन, यम खान। डेथ को डालेंगे यम आमिर, ए आमीन, यम खान, जे फुलर। बेंच में बहुत सारे प्लेयर हैं, अगर कोई खेलता है तो उनके स्टेट्स आपको लास्ट में अपडेट में टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन खास का पिक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं। शोएब मलिक उसके साथ बात की है तो इधर सब ट्राई कर सकते हैं। मेरे हिसाब से तैयब ताहिर को भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको शोएब मलिक को पिक नहीं करना है तो उसके साथ साथ बात की है विकेट कीपिंग सेक्शन से इधर से एडम मुंबई पिक करने वाला हूँ। मैं इधर से मैथ्यू वेड को ड्रॉप करने वाला हूँ क्योंकि हो सकता है इनका बैटिंग आर्डर कंफर्म नहीं है, नीचे भी बल्लेबाजी कर जाएं। उसके साथ साथ बात की है इधर से मैं पिक करने वाला हूँ इमाद वसीम को। इधर से आप जेम्स फुलर को भी ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में खासकर। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से मैं पिक करने वाला हूँ मोहम्मद आमिर को। तबरेज़ शम्सी को भी आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना अगर कराची टीम सेकंड गेंदबाजी करती है तभी, फर्स्ट गेंदबाजी करती है तो ट्राई नहीं करना है। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैं आने वाले हर मैच कवर करने वाला हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। बात करते हैं डेमो टीम की। तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है ए रोसिंगटन जस बिलिंग्स को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है यब जमान, टी ताहिर, ए शफीक को, ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है आई वसीम डी बीच को और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है राशिद खान, यस अफरीदी, यम आमिर, यच रऊफ को। कैप्टन में रहने वाले हैं आई वसीम, वाइस कैप्टन रहेंगे आर खान। लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन आउट होने के बाद। तो थैंक यू भाई तो थैंक यू भाई तो थैंक यू भाई। अगर वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ऑन करना मत भूलना क्योंकि टेलीग्राम चैनल को आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.